आज के वीडियो में हम लोग सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखेंगे। इस वीडियो में जितना भी सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में बताया जाएगा, परीक्षाओं में उससे इतर कुछ भी नहीं आना है, यानी इससे हटकर कोई भी चीज़ नहीं आनी है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोगों ने एक साथ कलेक्ट किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सैंधव सभ्यता एवं संस्कृति यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में अगर बात करें तो इसके तीन नाम हैं। एक तो है सिंधु सभ्यता, दूसरा सिंधु घाटी की सभ्यता और तीसरा हड़प्पा सभ्यता। सिंधु सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि पाकिस्तान के पास सिंध प्रांत में इसको खोजा गया। सिंधु नदी की घाटी में ये सभ्यता विकसित हुई, इसलिए सिंधु घाटी की सभ्यता और सबसे महत्वपूर्ण शहर हड़प्पा था इसका, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, ओके। अब देख लेते हैं हम लोग इसका जो समय काल है क्या है, 2300 बीसी से 1700 बीसी तक का इसका समय काल है, 2300 बीसी से 1700 बीसी तक का। ये सर्वाधिक मान्य तिथि है और रेडियो कार्बन 14 द्वारा इसको निर्धारित किया गया। अगर हम 2300 से 1900 बीसी देखें तो ये इसके विकास की पराकाष्ठा का एक समय है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। जो मिस्र और मेसोपोटामिया है उसकी सभ्यताओं के ये समकालीन नहीं है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत राज्य की जुड़वा राजधानी है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत राज्य की जुड़वा राजधानी है, किसने कहा है? पिगट महोदय ने कहा है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग विस्तार क्षेत्र के बारे में बात कर लेते हैं। तो भारत की अगर बात करें तो भारत में पंजाब, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर और पश्चिमी महाराष्ट्र में सिंधु सभ्यता का विस्तार रहा है, जबकि पाकिस्तान में बलूचिस्तान, सिंध प्रांत और पंजाब में इसका विस्तार रहा है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। ये देखिए, अगर हम लोग आकार की बात करें यहाँ पर सिंधु सभ्यता का आकार कैसा है, तो ये मान के चलिए जो इसका आकार है वो त्रिभुजाकार होता है। कैसा होता है? त्रिभुजाकार है। यहाँ पे आप देखिए, ये इसका सबसे उत्तरी स्थल आपको मांडा दिख रहा होगा। यहाँ से मैं इंक चेंज कर लूँ एक मिनट, ओके, ये आपको मांडा दिख रहा होगा और यहाँ पर ये सुतकांगेडोर है, ये आलमगीरपुर है और ये दैमाबाद है। हाँ, ये सबसे पश्चिमी स्थल, सबसे उत्तरी स्थल, सबसे पूर्वी स्थल और सबसे दक्षिणी स्थल। तो अगर हम इनको मिलाने की बात करें, ये देखिए मिला के अगर हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये एक लगभग त्रिभुज के आकार की आकृति बन रही है। इसीलिए जो सिंधु सभ्यता का आकार है क्या कहा जाता है? त्रिभुजाकार है। ठीक है, अगर इसके उत्तरी पॉइंट की बात करें तो जैसा अभी हम लोगों ने देखा कि उत्तरी पॉइंट इसका कौन सा है? मांडा है। पूर्वी पॉइंट आलमगीरपुर है, दैमाबाद दक्षिणी पॉइंट है और सुतकांगेडोर ये हमारा पश्चिमी बिंदु यहाँ पर बनता है। आगे देख लेते हैं सिंधु सभ्यता के जो स्थलों के उत्खनन करता है, जो यहाँ से इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में बात करेंगे। हड़प्पा को दयाराम साहनी जी ने खोजा, राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज करी, चन्हुदड़ो की एन जी मजुमदार ने करी, लोथल की एस आर राव ने करी, कालीबंगा की अमलानंद घोष ने करी, बनावली की आर एस विष्ट ने, धौलावीरा की जे पी जोशी ने, रोपड़ की बीबी लाल ने और आर एस एस्टाइन ने सुतकांगेडोर की खोज करी। आगे देखते हैं हम लोग जो सिंधु सभ्यता का प्रमुख स्थल है कौन? हड़प्पा। तो हड़प्पा के बारे में बात करेंगे यहाँ पर। मांटगोमरी जिला जो है इस समय शाहीवाल के पास है पाकिस्तान में, वहां पर यह स्थित है और इंपॉर्टेंट है रावी नदी के बाएं तट पे, रावी नदी के बाएं तट पर यह स्थित है। क्या क्या मिला है यहाँ से? तो शंख का बना हुआ बैल मिला है, उर्वरता की देवी का चित्र मिला है, ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे मिले हैं, समाधि मिली यानी कब्रिस्तान मिले हैं, आर थर्टी सेवन नाम रखा गया है उसका। गेहूं तथा जौ के दानों के अवशेष मिले हैं, पीतल का बना हुआ एक इक्का मिला है, बर्तन पर बने मछुआरे के चित्र मिले हैं और दो टीलों के साक्ष्य हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, दो टीलों के साक्ष्य हैं, एक पूर्वी टीला है और एक पश्चिमी टीला है। पूर्वी टीले को नगर टीला कहा जाता है, जबकि दुर्ग टीला कहा जाता है पश्चिमी टीले को।
सैंधव सभ्यता का दूसरा महत्वपूर्ण स्थल मोहनजोदड़ो। तो लरकाना जिला जो सिंध प्रांत में है इस समय पाकिस्तान में, वहाँ पर यह स्थित है, सिंधु नदी के दाएँ तट पर। किस तट पर? दाएँ तट पर यह स्थित है। क्या क्या मिला है यहाँ से? तो बृहद स्नानागार मिला है, अभिलेख युक्त सर्वाधिक मुहरें यहाँ से मिली हैं, विशाल अन्नागार मिला हुआ है, नृत्यरत नारी की कांस्य मूर्ति मिली है, पुजारी योगी की मूर्ति मिली है, मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है, सीपी की बनी हुई पटरी मिली है, घोड़े के दांत, गीली मिट्टी पर कपड़ा, सूती कपड़ा और हाथी का कपालखंड यहाँ से प्राप्त हुआ है। अगला स्थल देखते हैं हम लोग, महत्वपूर्ण स्थल लोथल, ठीक है। अहमदाबाद, इस समय अहमदाबाद में जो गुजरात में है वहाँ पर स्थित है और भोगवा नदी के तट पर। कौन सी नदी? भोगवा नदी के तट पर है। पश्चिमी एशिया के साथ जो व्यापार होता था तो ये एक प्रमुख बंदरगाह के रूप में, डॉकयार्ड के रूप में ये जाना जाता था, फेमस था। यहाँ से क्या क्या मिला है? तो फारस की मुद्रा मिली है, सील जिसे कहते हैं वो मिली है, पक्के रंग में रंगे हुए बर्तन मिले हुए हैं, धान यानी कि चावल और बाजरा का, का साक्ष्य मिला है, फारस की मुहर मिली है, अभी जो ऊपर बात हो चुकी है, घोड़े की लघु मृण मूर्ति मिली है यानी कि मिट्टी की मूर्ति मिली है, और सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है, तीन युगल समाधियां भी लोथल से मिली हुई हैं। अगला स्थल है कालीबंगा। कालीबंगा की स्थिति कहाँ है? हनुमानगढ़ जिला, कहाँ पर है ये? राजस्थान में। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो है दो प्रकार की ईंटें मिली हैं, एक तो कच्ची ईंट और दूसरी पक्की ईंट। जो कच्ची ईंटें हैं उनका निर्माण किसमें होता है? भवन निर्माण में उनका प्रयोग होता है, और पक्की ईंटों का प्रयोग नालियों, कुओं और स्नानागार निर्माण में प्रयुक्त होता है। क्या क्या मिला है भाई यहाँ से? तो जुते हुए खेत मिले हैं, भूकंप का साक्ष्य यहाँ से मिला है, एक चबू-, चबूतरे पर अग्निकुंड, कुआँ तथा पक्की ईंटों का बना हुआ आयताकार एक गर्त मिला है। एक और चबूतरा मिला है, वहाँ पे सात अग्निकुंड मिले हैं या वेदिकाएं मिली हैं जो एक ही लाइन में बनी हुई हैं, एक ही पंक्ति में बनी हुई हैं। सेल खड़ी तथा मिट्टी की मोहरें मिली हैं, मृदभांड के टुकड़े मिले हैं कालीबंगा से, ठीक है। कालीबंगा का अर्थ होता है काली चूड़ियाँ। धौलावीरा की बात करते हैं। धौलावीरा कहाँ पर है? कच्छ करण। कच्छ करण कहाँ है? गुजरात में। तो यहाँ का जो ये धौलावीरा सभ्यता थी, धौलावीरा जो स्थल था सिंधु सभ्यता का, वो तीन भागों में बटा था। पहला भाग, ये देखिए यहाँ पे तीन भाग है, तीन भागों में बटा था। पहला भाग किला, दूसरा भाग मध्य नगर और तीसरा भाग निचला नगर होता था। यहाँ से क्या क्या मिला है? तो विशाल जलाशय मिला है, उन्नत जल प्रबंधन मिला है, हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला शिलालेख कहाँ से मिला है? तो धौलावीरा से मिला है। अगला देख लेते हैं हम लोग स्थान सुरकोटदा। तो वो जो भी हम लोगों ने धौलावीरा देखा तीन भाग में डिवाइड था, ये दो भाग में। ऊपरी भाग को गढ़ी क्षेत्र कहते थे और दूसरा भाग आवास क्षेत्र होता था। कब्रिस्तान से कलश शवाधान यहाँ पर प्राप्त हुआ है और घोड़े की हड्डियां सुरकोटदा से मिली हैं। दैमाबाद अगला स्थान है, अहमदनगर जिला है महाराष्ट्र में, वहां पर यह स्थित है। सैंधव सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल है, अभी हम लोग बात कर ही चुके थे। प्रवरा नदी, कौन सी नदी? प्रवरा नदी के बाएं तट पर है। किस तट पर है? बाएं तट पर। क्या क्या मिला भाई यहाँ से? तो रथ चलाते हुए मनुष्य, सांड, गैंडे की आकृतियां मिली हैं, सैंधव लिपि की एक मुहर मिली है, मृदभांड मिले हैं, तश्तरियां मिली हैं और प्याले मिले हैं। अगला स्थल है बनावली। कौन सा? बनावली। बनावली फतेहाबाद जिले में है, जो कहाँ पे स्थित है? हरियाणा में। तो यहाँ पे सैंधव सभ्यता की जो सभ्यता है, सैंधव संस्कृति है, उसके तीन स्तर मिले हैं, प्राक सैंधव, विकसित सैंधव और उत्तर सैंधव, यानी कि पहले का सैंधव, फिर जो सैंधव काल विकसित हो गया और उसके बाद का सिंधु सभ्यता का काल यहाँ पे मिला है। यहाँ पर नगर को तारांकित भागों में सड़कें विभाजित करती थी, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है।
लाजवर्त और कर्नेलियन के मनके यहाँ से मिले हैं, हल्की आकृति के खिलौने मिले हैं, तांबे का बाण मिला है, एक्चुअली बाण का जो अगला हिस्सा होता है, बाणाग्र जिसे कहते हैं, वो मिला है, मोहरे एवं बटखरे मिली हैं यहाँ से। अगला स्थान है रोपड़। तो रोपड़ कहाँ पर है? पंजाब में है, जो इस समय भारत में है। सतलज नदी के बाएँ तट पे, सतलज नदी के बाएँ तट पे स्थित है। इसका आधुनिक नाम जो है रूपनगर है। ये क्वेश्चन एक आया हुआ है। क्या क्या मिला है? तो सेलगढ़ी की मुहर मिली है, चट के बटखरे मिले हैं, तांबे के बाण और कुल्हाड़ी मिली हुई है, मृतभांड मिला है, छुरा मिला है, मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को दफनाए जाने के साक्ष्य भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगला अब जो टॉपिक देखते हैं हम लोग, सैंधव सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। तो स्थल है यहाँ पर और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जो प्राप्त साक्ष्य है। तो बालाकोट से क्या मिला? सीप से बनी चूड़ियों के टुकड़े मिले हैं। मांडा से एक कांच से निर्मित पेचदार पिन मिला हुआ है। नौसारों से सिंदूर के प्रमाण मिलते हैं स्त्रियों के मांग में। रंगपुर से धान की भूसी मिली है। लोथल से वृत्ताकार चक्की के दो पार्ट मिले हैं। कालीबंगा से ताम्र मूर्ति मिली है। हड़प्पा से एक स्त्री के गर्भ से निकलते पौधे की आकृति को दिखाया गया है। हुलास से सैंधव लिपियुक्त एक ठप्पा मिला है। सुतकांगेडोर से मिट्टी की चूड़ियों के अवशेष मिले हैं, जबकि मोहनजोदाड़ो से संयुक्त पशु मूर्ति मिली हुई है। कपास, कुछ और तथ्य देख लेते हैं हम लोग। कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले सिंधु सभ्यता के निवासियों ने किया। यहाँ पर क्रय विक्रय, वस्तु विनिमय, इन सब के द्वारा व्यापार होता था क्योंकि सिक्कों का प्रचलन नहीं था। सिंधु सभ्यता के जो बाट हैं वो कैसे थे? घनाकार थे, क्यूबाइड थे, क्यूब शेप में थे। मेलुहा की जो पहचान है, मेलुहा की पहचान सिंध क्षेत्र से की गई है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा भी गया है कि मेलुहा की पहचान किससे की गई, तो सिंध क्षेत्र से की गई। धातु मूर्तियां लुप्त मोम या मधुक्षित विधि द्वारा बनाई जाती थी। सबसे ज़्यादा जो मूर्तियां हैं वो पशु पक्षियों की मिली हैं। किसकी मिली हैं? पशु पक्षियों की मिली हैं। सबसे ज़्यादा मोहरें हैं वो सेलखड़ी की मिली हुई है, सेलखड़ी की बनी हुई मिली है। सिंधु सभ्यता की मोहरों पर सर्वाधिक अंकन किसका होता था? तो एक श्रृंगी, एक सींग वाला बैल, इसका सर्वाधिक अंकन होता था। उसके बाद कुबड़ वाले बैल का अंकन होता था। इस काल का जो प्रमुख खेल था वो कौन था? पासा था। क्या था? पासा था। बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर पशुपति शिव योगी की एक प्रतिमा मिली है, योगी शिव की एक प्रतिमा मिली है। कहाँ से मिली है ये भी पूछ दिया था, तो मोहनजोदड़ो से मिली है। इस प्रतिमा में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या है, ये देखिए भगवान शिव है, एक योगी मनुष्य बैठा हुआ है जिसके सर पर ये देखिए एक ताज टाइप का रखा हुआ है और इसके आसपास पशु हैं, इसके आसपास पशु हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि ये पशुओं के देवता हैं, यानी पशुपतिनाथ हैं और शिव से इनको रिलेट किया गया है। तो इनकी जो लेफ्ट हैंड साइड पर है, बाईं ओर पर दो जानवर हैं, गैंडा और भैंसा, ठीक है, और दाहिनी ओर पे कितने हैं, दो जानवर हैं, वहाँ पर भी बाघ और हाथी। और जो ठीक नीचे यहाँ पे अगर आप देखें, ठीक नीचे इस जगह पर, यहाँ पर, तो यहाँ पर दो हिरण आपको दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। तो कुल कितने जानवर हो गए? छः हो गए। कितने प्रकार के? पांच प्रकार के। देखिए यहाँ पर ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये बने हुए हैं, है ना, गैंडा और भैंसा बना हुआ है। यहाँ पर ये बाघ और हाथी बना हुआ है। अगर ये देखें तो यहाँ पर एक और ये दो हिरण बने हुए हैं, ठीक है।
कुछ विशिष्ट तथ्य हैं। लोहे के ज्ञान का अभाव था, यहाँ पे सिंधु सभ्यता के वासियों को लोहे के ज्ञान का अभाव था। सोना, चांदी, तांबा, कांसा ये सब जानते थे। हाथ से चालित जो चाक होते थे उनका प्रयोग किया जाता था। मूर्ति पूजा का प्रचलन था। शेर के अवशेष का अभाव था, अवशेष नहीं मिले थे। घोड़े के मिले तो हैं, घोड़े के अवशेष मिले हैं, लेकिन चित्रों का अभाव है। इस प्रकार से ये वीडियो जो पूरा हम लोगों ने जानकारी ली सिंधु सभ्यता के बारे में, जो जो प्रश्न आज तक पूछे गए हैं परीक्षाओं में उन सबको कवर करते हुए, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.